नमस्कार, मैं हूं Shristi और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल YogRiti में। आज मैं आपके लिए bhramari pranayama for pregnant women लेकर आई हूं। मैं इसे करने का तरीका समझाऊंगी, इसके फ़ायदे और क्या हमें नहीं करना है। तो चलिए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। भ्रामरी का अभ्यास करने के लिए आप कंफर्टेबल तरीके से बैठेंगे। चाहे तो आप अपने मैट पे बैठ जाएं। मैट पे अगर आप बैठे हो तो आप कुशन को अपने हिप के नीचे रख सकते हैं या फिर दीवार से अपने पीठ को टेक सकते हैं, जिससे आपका छाती खुला रहे, आपका पोस्चर बिल्कुल अच्छा रहे। अगर आप मैट पे उतने कंफर्टेबल ना हो तो आप चेयर पे भी इसका अभ्यास कर सकते हैं। चेयर पे, सोफ़ा पे, बस ये ध्यान रहे बहुत गद्दे वाले चीज़ पे ना बैठे जिससे आपका हिप झुके। थोड़ा अपने छाती को खुला रखने के लिए आप थोड़े से स्टिफ चीज़ पे बैठे, बहुत कुशनी चीज़ पे बिल्कुल भी ना बैठे। तो चलिए इसको करने का तरीका समझते हैं। भ्रामरी का अभ्यास करने के लिए आप कंफर्टेबल पोस्चर चूज़ कर चुके हैं। दो तरीके से आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। या तो आप अपने दोनों हाथों को जांघ पे टेकते हुए आंख को बंद कर लें इस तरह से। अगर आप कंफर्टेबल हों तो अपनी चार अंगुली से अपने आंख को बंद कर लें इस तरह से। ध्यान रहे प्रेशर नहीं लगाना, दबाना नहीं है अपने आंखों को, बस रखना है अपने आंखों पे जिससे लाइट आपकी आंखों पे ना आए और आपको थोड़ा अंधेरा सा फील हो। और अंगूठे से अपने कान को बंद करना है। बेसिकली हम अपने सेंसरी ऑर्गन्स को विड्रॉ कर रहे होते हैं। मन को शांत करने के लिए हम लाइट को, आवाज़ को, सबको विड्रॉ कर रहे होते हैं। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। दोनों में से जो कंफर्टेबल लगे उसको अपनाएं। दूसरा तरीका थोड़ा बेहतर होता है क्योंकि लाइट भी आपकी आंखों पे नहीं पड़ती है। अब पीठ को सीधा रखते हुए हम एक लंबी सांस नाक से अंदर भरते हैं और माँ कारा का उच्चारण करते हुए सांस को बाहर नेचुरली आने देते हैं। फिर आपको दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना है, बस म कारा का उच्चारण करना है, ऑटोमेटिकली सांस बाहर आ जाएगी। तो एक बार हम इसका अभ्यास करते हैं। पहले मैं दोनों हाथों को अपने जांघ पे रख देती हूँ और आंखों को बंद करूँगी। ये तरीका बहुत फ़ायदेमंद उन लोगों के लिए भी होता है जिन्हें काफ़ी देर तक भ्रामरी का अभ्यास करना होता है और एक टाइम के बाद हाथों में दर्द सा होने लगता है, तो वो बीच में अपने हाथ को यहाँ भी रख सकते हैं, फिर कंफर्टेबल लगे तो फिर से अपने चेहरे पे ला सकते हैं। इसलिए मैं आपको दोनों तरीका समझा रही हूँ। तो आंखों को बंद करते हुए एक लंबी सांस अंदर लेंगे और फिर माँ कारा का उच्चारण करेंगे। दूसरे बार अभ्यास करने के पहले थोड़ा ब्रेक दें, बॉडी को वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब करने दें, वाइब्रेशन को फील करें और फिर से सांस अंदर लें।
बस इतना सिंपल सा प्रोसीजर है। म कारा आपको इस तरह से निकालना हो जैसे बी की आवाज़ आ रही हो, मक्खी की, तो बिल्कुल नेचुरली आपको मकारा का उच्चारण करना है। सांस ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगा, दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना है कि मैं सांस नाक से बाहर छोड़ रही हूँ, कैसे छोड़ रही हूँ, वो सब में कन्फ्यूजन में बिल्कुल नहीं फंसना है। बस मकारा का उच्चारण करते रहना है। दूसरे तरीके में आप अपने आंखों को बंद करेंगे और आपको अच्छा डार्क फीलिंग आएगा, तो बिल्कुल मन शांत हो जाएगा। कान बंद करेंगे तो आवाज़ भी नहीं आएगी और मन शांत हो जाएगा। तो बस फिर से नेचुरली सांस लेंगे। इतना सिंपल। आप ऑब्जर्व करेंगे दूसरे तरीके में आपको विड्रॉल ऑफ सेंसेस ज़्यादा फील होगा और आप अच्छे तरीके से वाइब्रेशन को भी फील कर पाएंगे। तो कंफर्टेबल हो तो दूसरे तरीके को अपनाएं। बीच में हाथ दर्द दे तो आप ब्रेक लेके अपने हाथों को नीचे भी रख के अभ्यास कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब कुछ बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये कि दूसरे बार मकारा का उच्चारण, दूसरे बार भ्रामरी का अभ्यास करने के पहले बीच में थोड़ा गैप दें। जल्दी से सांस अंदर लेके मकारा का उच्चारण करके फिर तुरंत फिर दूसरी सांस भर के मकारा का उच्चारण करना, ऐसा बिल्कुल सही नहीं होगा। थोड़ी देर आप बॉडी को वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब करने दें, मन में शांति को फील करें, बॉडी में एक शांति ठहराव को फील करें, फिर दूसरे भ्रामरी में जाएं, फिर थोड़ा सा सांस को बिल्कुल नेचुरली ईज आउट होने दें, फिर तीसरे बार अभ्यास करें। तो हड़बड़ा के अभ्यास नहीं करना है, बॉडी को थोड़ी देर एब्जॉर्ब करने का समय देना है। अब भ्रामरी प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए बहुत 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 लाभदायक है। मन शांत करता है, साथ ही साथ ये वाइब्रेशन आपके बॉडी को काफ़ी अच्छी ऊर्जा, एनर्जी देता है, आपके पूरे बॉडी को काम, रिलैक्स करता है। और इस तरह के मकारा उच्चारण को हीलिंग वाइब्रेशन भी कहते हैं। तो ये वाइब्रेशन आपके बॉडी को हील भी करता है। इस वाइब्रेशन से आपका बॉडी भी काम होता है, साथ ही साथ ये लैक्टेशन यानी ब्रेस्ट मिल्क के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो प्रेगनेंसी के बाद भी, पोस्टपार्टम भी इसका अभ्यास बहुत लाभदायक होता है। भ्रामरी का अभ्यास आप दिन में बहुत बार कर सकते हैं, सुबह भी कर सकते हैं, शाम में भी कर सकते हैं। अपने बॉडी को रिलैक्स होकर जब चाहें इसका अभ्यास कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अभी भी कोई डाउट हो तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपके डाउट को ज़रूर क्लियर करूंगी। अगर आप मेरे साथ हर दिन pranayama का अभ्यास करना चाहते हैं तो प्लीज़ ऊपर दिए गए लिंक को ज़रूर दबाएं। ऊपर दिया गया link pranayama for pregnant women है। हर दिन आप इसका अभ्यास एक या दो बार कर सकते हैं, सुबह में फिर शाम में। आपको काफ़ी आराम मिलेगा, आपकी बॉडी को अच्छी मात्रा में ऑक्सीजन मिलेगी, आपका ब्लड ऑक्सीजनेट होगा, आपके बेबी को हेल्दी ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचेगा और आपका बॉडी काफ़ी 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 रिलैक्स फील करेगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबाएं। मेरे चैनल पे कई तरह के videos आने वाले हैं फॉर pregnant women, तो आपके लिए बहुत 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 फ़ायदेमंद होगा अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। मैं उम्मीद करती हूँ हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें and have a very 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 happy and healthy pregnancy. Congratulations to your family and you. Thank you.